सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का दूसरा वीडियो है एंड ये एक न्यूज़ बेस्ड वीडियो होने वाला है। एक्चुअली इस टाइम पे इसके बाद एक और वीडियो आएगा, ठीक है, एक स्टॉक के ऊपर या एनालिसिस आएगा, तो सब्सक्राइब कर सकते हो उसको देखने के लिए। तो वो वीडियो अभी आने वाला था, बट यस न्यूज़ थोड़ा ज़रूरी ज़्यादा होता है, तो इसलिए मैंने पहले इसे ही अपलोड कर दिया इस वाले वीडियो को, देन इसके बाद वो वाला वीडियो आएगा, तो सब्सक्राइब कर लेना। एंड बाकी आज के दिन पहला वीडियो ये था, अगर आप इसे देखना चाहते हो आई बटन पे लिंक है, जा करके देख सकते हो। एंड वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको कार्ड मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। एंड सबसे पहले बात करेंगे कि इस वीडियो में देखो यार, सिंपल बात है, न्यूज़ के ऊपर बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले डिक्सन टेक्नोलॉजीज इंडिया के बारे में बात करते हैं। आज ये साढ़े तीन परसेंट गिरा और क्यों गिरा तो यहाँ पे इसका कोई मेजर रीज़न नहीं है। Dixon Tech falls after Jefferies downgrade, तो हाँ छोटी कंपनी है, कोई ना कोई आकर के डाउनग्रेड कर देता है तो ये गिर जाता है, और बस बाकी डरने की कोई बात नहीं है। और अगर आपके पास डिक्सन टेक है तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से उसे कंटिन्यू कर सकते हो। और यहाँ पे इन्होंने डाउनग्रेड कर दिया है, और क्यों डाउनग्रेड किया है क्योंकि इनके हिसाब से इनका वैल्यूएशन, इसका वैल्यूएशन काफ़ी हाई हो चुका है। और अगर आप रीड करोगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा कि यहाँ पे brokerage expects limited upside for Dixon Technologies. तो यहाँ पे डिक्सन टेक्नोलॉजीज के ऊपर जो है अपसाइड वो लिमिटेड है। और क्यों ऐसा है क्योंकि 55% की रैली ऑलरेडी आ चुकी है लास्ट के दो महीनों में, और इसी वजह से यहाँ पे जो है इन्होंने क्या किया है, अपने टारगेट प्राइस को इंक्रीज तो किया है, फोर थ्री फाइव जीरो पहले था, अभी फोर फाइव फाइव जीरो कर दिया है, ठीक है। और जो कि फोर परसेंट अपसाइड होता है, मतलब फोर परसेंट का अपसाइड है, और इन्होंने वहाँ पे टारगेट प्राइस कर दिया है। लेकिन हाँ इन्होंने डाउनग्रेड किया है, ठीक है, होल्ड पर, पहले इनका बाई होगा, अभी होल्ड पे कर दिया है, एंड इसी की वजह से जो है ये गिरा। एंड इनके हिसाब से जो है यहाँ पे रिस्क फैक्टर है, क्योंकि यहाँ पे domestic demand and global demand इसमें प्रॉब्लम है। कंपनी जो है कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है, ऑर्डर बुक जो है उसमें ये है वो है, बहुत चीज़ें लिखी गई है। अगर आप चाहो तो पॉज करके जो है यहाँ पे रीड कर सकते हो, ठीक है। और बहुत चीज़ों के बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बस वो ये कह रहे हैं कि यहाँ पे जो है मतलब इस तरह का जो है कुछ कहना चाह रहे होंगे, ठीक है। जैसे Dixon Technology shares falls most in over five months, ठीक है। और उसके बाद और भी बहुत चीज़ें लिखी हुई हैं, तो इन्हें चाहो तो आप रीड कर सकते हो, वीडियो को पॉज पॉज करके रीड कर लेना, आपको समझ में आ जाएगा। कोई बड़ी बात नहीं लिखी गई है कि हाँ ये इनका जो है ये कैपेक्स कर रहे हैं इसलिए वजह से आर ओ सी कम हो रहा है, ये वो बहुत चीज़ें लिखी गई है। लेकिन एट द एंड बहुत चीज़ें होती रहेंगी। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको मतलब ही नहीं होना चाहिए इन सबसे, जस्ट आप कंटिन्यू करो आंख बंद करके। और अगर आप ट्रेडर हो तो आपको अपना टारगेट पता है कहाँ पे एग्जिट करना है, कहाँ पे क्या करना है, तो वो भी आप आराम से फॉलो करो। बाकी यार डाउनग्रेड अपग्रेड ये वो तो होते ही रहता है, बस ये एक दिन की तेज़ी है, बाकी कल सब नॉर्मल हो जाएगा। एच डी एफ सी बैंक भी आज के दिन अराउंड तीन परसेंट गिरा, ठीक है। क्यों गिरा तो एच डी एफ सी बैंक के जो है क्यू वन प्रीव्यू आया था, मैंने आपको हमेशा बताया हुआ है कि कंपनी जो है वो क्यू वन के प्रीव्यू लाती है, मतलब कैसा हमारा जो है क्यू वन होने वाला है वो यहाँ पे थोड़ा सा कंपनी बताती है। तो यहाँ पे कंपनी ने क्या-क्या बताया है वो देखो। तो कंपनी ने जो है Q1 के डिपॉजिट्स में, मतलब क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 24 की बात हो रही है, डिपॉजिट्स में 19.2% का ग्रोथ दिखाया हुआ है, देख सकते हो। H D F C banks deposit aggregated to approximately 19,130 billion, और जो कि होता है 19.2% ग्रोथ। पहले आज से एक साल पहले 16,048 था, जो कि बढ़ करके 19,130 हो चुका है। अगर इंग्लिश में बोलूँ तो 16,048 था, जो कि बढ़ करके 19,130 हो चुका है। और ये नंबर जो है बिलियन में है और परसेंटेज जो होता है वो होता है 19.2% राइज। इसके साथ में अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो एडवांसेस है, ठीक है, वो अप्रॉक्सीमेटली sixteen point sixteen thousand one fifty five billion हो चुका है, जो कि 15% राइज है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। आज से एक साल पहले 13,951 था, 13,951 था, और वो बढ़ करके 16,155 हो चुका है एक साल में। अराउंड आप कह लो 15.8% ग्रोथ इसे मिला है। बैंक का जो एडवांसेस है वो अगर आप आ, पिछले क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो भी इंक्रीज हुआ है। पिछले क्वार्टर में 16,006 का एडवांस था, जो कि बढ़ करके 16,155 हो चुका है और 0.9% का ग्रोथ है। तो यहाँ पे क्वार्टर वाइज भी इंक्रीज हुआ है, ईयर वाइज भी इंक्रीज हुआ है। अगर हम बात करें रिटेल लोन के बारे में, ठीक है, डोमेस्टिक रिटेल लोन के बारे में बात करें तो वहाँ पे जो ग्रोथ है वो ट्वेंटी परसेंट है। Commercial and rural banking loans के बारे में बात करें तो वहाँ पे जो है 29% ग्रोथ है। एंड कॉर्पोरेट और अदर होलसेल लोन्स के बारे में बात करें तो अराउंड अराउंड परसेंट ऑन, मतलब यहाँ पे I don't know कुछ एरर हुआ है लिखने में, ठीक है। uh, तो यहाँ पे जो है आप यही समझो, क्योंकि यहाँ पे देखो सिंपल लॉजिक है यार, क्योंकि यहाँ पे जो है around percent on year on year basis, तो यहाँ पे परसेंट जो है शायद वहाँ लिखना मिस्टेक हो गया है या जो भी हुआ है। तो यहाँ पे मेन दो हमारे डेटा होते हैं, डोमेस्टिक और बैंकिंग, रूरल बैंकिंग। मेन तो डोमेस्टिक ही है, तो डोमेस्टिक लोन जो है 20% ग्रो किया है, रूरल बैंकिंग जो है वो यहाँ पे अराउंड 29% ग्रो किया है, और यहाँ पे जो है कॉर्पोरेट एंड होलसेल लोन्स भी ग्रो किए हैं, ठीक है, वो भी अच्छी बात है। बाकी अगर डिपॉजिट के बारे में बात करें, ओके सो डिपॉजिट के बारे में हमने बात तो कर ही लिया। अगर हाँ डिपॉजिट के बारे में बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, मतलब हमने जो बात किया था वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे था। अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे डिपॉजिट के बारे में बात करते हैं तो पहले, ठीक है, मतलब क्वार्टर फोर फाइनेंशियल ईयर 23 में कितना था, 18,834 था, ठीक है, जो कि यहाँ पे आप कह सकते हो, कहाँ गया, वन पॉइंट, ओके सो यहाँ पे जो है 1.6% ग्रोथ होता है। अभी कितना है, अभी है 19,130, तो 18,834 से 19,130 हुआ है ती, तीन महीनों में, मतलब एक क्वार्टर में ये ग्रोथ मिला है। और ये कितना परसेंट होता है, 1.6%, तो ये भी बहुत सही है। रिटेल डिपॉजिट के बारे में बात करें तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भी जो है अराउंड 21.5% ग्रोथ है, ठीक है। और होलसेल डिपॉजिट के बारे में बात करें तो होलसेल डिपॉजिट में भी 9% ग्रोथ है, ठीक है। और नंबर जो है रिटेल डिपॉजिट का वो देख सकते हो 380 बिलियन।
और अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कासा के बारे में बात किया गया है, मतलब करंट अकाउंट सेविंग्स अकाउंट के बारे में बात किया गया है। तो कासा डिपॉजिट जो है वो यहाँ पे अराउंड आठ हज़ार एक सौ तीस बिलियन है, जो कि टेन पॉइंट सेवन परसेंट ग्रोथ है। पिछले साल सात हज़ार तीन सौ था, सात हज़ार तीन सौ पचास था और बढ़ करके आठ हज़ार एक सौ तीस हो चुका है, जो कि वही बात टेन पॉइंट सेवन परसेंट ग्रोथ होता है। एंड बाकी जो है आगे भी अगर आप चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। जैसे मर्ज एंटिटी मतलब एच डी एफ सी के बारे में थोड़ा बात हो रहा है, तो अगर आप चाहो तो यहाँ पे चाहो तो इसे पढ़ सकते हो। जैसे कि अगर मैं थोड़ा रीड कर दूं तो यहाँ पे जो है अप्रॉक्सीमेटली जो एडवांसेस हैं वो बाईस हज़ार चार सौ पचास बिलियन हो चुके हैं, जो कि थर्टीन परसेंट अप है। और अगर हम बात करें इसको मार्च क्वार्टर से कंपेयर करते हैं, मतलब प्रीवियस क्वार्टर से, तो वो ज़ीरो पॉइंट सेवन परसेंट अप है। पिछले पिछले क्वार्टर में बाईस हज़ार तीन सौ था, जो कि बढ़ करके बाईस हज़ार साढ़े चार सौ हो चुका है। एंड पिछले साल पिछले साल जू, जून मतलब क्वार्टर वन में या जून क्वार्टर में यहाँ पे जो है कितना था नाइनटीन थाउजेंड एट फिफ्टी नाइन, जो कि बढ़ करके बाईस हज़ार हो चुका है। एंड ग्रोथ भी आप देख सकते हो। तो ठीक है, नंबर्स तो आपको लग रहा है यार हर चीज़ बढ़ा है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं लगा मुझे। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी ग्रोथ मिला है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ग्रोथ मिला है और सब कुछ बढ़ा है, डिपॉजिट बढ़ा, एडवांसेस बढ़ा, कॉर्पोरेट लोन भी बढ़ा है, अराउंड ट्वेंटी परसेंट के आसपास जो है यहाँ पे रिटेल लोन बुक ग्रो किया है। तो बहुत चीज़ें तो सही है। तो यहाँ पे शेयर गिरा क्यों? तो वही चीज़ है यार कि एस्टिमेट्स बीट नहीं हुए होंगे, लोगों ने जो सोचा होगा कि यार इतना डिपॉजिट बढ़ना चाहिए, वो नंबर जो है बीट नहीं हुआ होगा, बस इसी वजह से गिरा। ये सब होते रहता है। रिजल्ट तो मेरे हिसाब से अच्छा आने वाला है एच डी एफ सी बैंक का, मतलब कोई दिक्कत नहीं होने वाला रिजल्ट में। लेकिन फिर भी यार छोटी मोटी चीज़ों को लेकर के जो है ये लोग आ, मतलब बेच देते हैं। एंड मेरे हिसाब से एच डी एफ सी बैंक के रिजल्ट में जो अभी तक डिक्लेयर हुआ है, अब एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं, बहुत लोगों को लगता है यार ये क्यू वन का रिजल्ट है, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि यार क्यू वन का रिजल्ट ये नहीं है, ये क्यू वन का एक प्रीव्यू है, वो आप समझ सकते हो। मतलब क्यू वन का जो रिजल्ट आएगा उसके पहले ही कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे कुछ कुछ कंपनीज रेवेन्यू बता देती है, कुछ कंपनीज जो है कुछ बता देती है, तो उसी तरह से एच डी एफ सी बैंक ने ये सब चीज़ बताया हुआ है। तो क्यू वन का रिजल्ट जब आएगा तो आपको मेन और, और भी चीज़ें आप बोलोगे यार एन पी ए के बारे में तो आपने बात ही नहीं की, आपने gross N P A net net N P A को छोड़ दिया, आपने रेवेन्यू छोड़ दिया, ये छोड़ दिया, वो छोड़ दिया। तो जो सब चीज़ें हैं वो यहाँ पे क्वार्टर वन रिजल्ट में आएगी, ये जो है जस्ट उसका प्रीव्यू है। आगे बढ़ते हैं <clears throat> सॉरी आगे बढ़ते हैं। तो एच डी एफ सी बैंक के फॉल का मुझे कोई रीज़न नहीं दिखता है एंड आपको पैनिक भी नहीं करना चाहिए, आप आराम से बैठो। I D F C first bank के बारे में बात करते हैं। आज के दिन ये भी दो परसेंट भागा, क्यों? तो इसके भी कुछ नंबर्स आए थे, uh, जैसे एच डी एफ सी बैंक में आपको दिखा तो आई सी आई सी आई बैंक में भी नंबर्स आया था। तो लोन्स जो है वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे चौबीस परसेंट राइज कर चुके हैं एंड कितना हो चुका है, एक लाख इकहत्तर हज़ार करोड़ हो चुका है। डिपॉजिट जो है चौबीस परसेंट राइज किया है डिपॉजिट भी। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अगर आप सबसे पहले बात करते हैं लोन्स एंड एडवांसेस के बारे में, तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का जो लोन्स एंड एडवांसेस वाला जो सेगमेंट है, लोन्स एंड एडवांसेस जो है वो यहाँ पे हो चुका है एक लाख इकहत्तर हज़ार करोड़, ठीक है, जो कि यहाँ पे 24% ग्रोथ होता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 6.7% ग्रोथ है। और अगर आप पिछले साल जून क्वार्टर के बारे में बात करो तो पिछले साल जून क्वार्टर में one lakh thirty seven thousand, sorry, one, one point, हाँ सही बोल रहा हूँ यार, one lakh thirty seven thousand crore था, जो कि बढ़ करके one lakh seventy one thousand crore हो चुका है। कस्टमर डिपॉजिट्स के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे जो है एक लाख दो करोड़ हो चुका है। अ, अच्छा, sorry, customer deposit for the quarter under review rose from one point two lakh crore to one point four, मतलब एक लाख पचास हज़ार ही मान लो, ठीक है, डेढ़, डेढ़ लाख करोड़ मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग एक लाख करोड़ से डेढ़ लाख करोड़ के आसपास आ चुका है, जो कि अराउंड 44% जंप होता है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। एंड अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ देखोगे तो वो नियरली, नियरली 9% है। और कासा डिपॉजिट के बारे में बात करें, मतलब current account savings account deposit के बारे में बात करें तो ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 27% राइज किया है। और बहुत चीज़ें और भी लिखी हुई हैं, ठीक है, मैं जस्ट इसे साइड कर देता हूँ। कासा रेशियो अगर देखोगे तो कासा रेशियो भी forty forty six point five percent increase हुआ है, मतलब सॉरी कासा रेशियो जो है वो 46.5% पे है। और अगर आप पिछले फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर, पिछले क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो पिछले क्वार्टर में ये 49.8 था, ठीक है, और अभी जो है थोड़ा सा घटा है, और अ, मतलब यहाँ पे रेशियो जो है वो घटा हुआ है, ठीक है। और bank raised more fixed deposit than CASA deposit, तो और भी चीज़ें लिखी हुई है, ठीक है। अगर आप चाहो इन सबको, ठीक है, रीड कर लेना, ठीक है, अ, आराम से आपको समझ में आ जाएगा। और कुछ खास आगे लिखा भी नहीं है, मेन जो चीज़ें थी वो इसी दो में लिखा गया था एंड ये वाला एक लिखा गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। एंड आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का नंबर्स पसंद आया इसलिए ये ऊपर गया, ठीक है। और वही बात फिर से कि ये जो है क्वार्टर वन का रिजल्ट नहीं है, क्वार्टर वन रिजल्ट अभी आना बाकी है एंड जब आएगा मैं वीडियो बना दूंगा, सब्सक्राइब करके रख लेना। ये क्वार्टर वन का प्रीव्यू है। आईएक्स के बारे में बात करते हैं, आईएक्स भी आज के दिन यहाँ पे एक शूटअप आया, देन उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग हो गया। आप पूछोगे यार क्या हुआ, तो वही चीज़ है, इसके भी जो है क्वार्टर वन के अपडेट्स आए थे। यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो 8% राइज किया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, ठीक है, 8% वॉल्यूम राइज किया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और मार्केट क्लियरिंग प्राइस जो है वो five point one seven rupees per unit के आसपास है। और अगर आप देखोगे तो twenty five thousand one twenty five M U volume जो है अचीव हो चुका है। और जो कि यहाँ पे ग्रोथ के बारे में बात करें तो 8% का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ होता है, ठीक है। For the month of June the energy exchange, okay so for the month of June के लिए बात की जा रही है, जून मंथ के लिए जो ओवरऑल जो वॉल्यूम था वो 8946 एम यू था, इंक्लूडिंग ग्रीन मार्केट ट्रेड ये वो, ठीक है, सब कुछ इंक्लूड करके। और ओवरऑल जो वॉल्यूम है वो मैंने आपको बता दिया 8% ग्रोथ हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। एवरेज मार्केट क्लियरिंग प्राइस जो है वो है 5.17 per unit, a decline of 33% over the corresponding last, corresponding quarter last year. मतलब अगर आप प्रीवियस ईयर के इसी क्वार्टर से कंपेयर करोगे तो 33% डिक्लाइन है एवरेज क्लियरिंग प्राइस में, ठीक है, मार्केट क्लियरिंग प्राइस में, और बाकी चीज़ें आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। तो ये जो आठ परसेंट का वॉल्यूम ग्रोथ है, वॉल्यूम राइज है, ये लोगों को पसंद आया शायद और इसी वजह से ये ऊपर गया, लेकिन कुछ लोगों को जो है ये पसंद नहीं आया। आ, मतलब हो सकता है वॉल्यूम ग्रोथ किन्हीं को कम लगा हो या फिर किसी को लगा हो यार ये गलत वो गलत, तो उसी वजह से फिर से नीचे आ गया। तो वही चीज़ें अभी तक जैसे मैंने कहा कि पूरा जो है कह सकते हो पूरा क्या बहुत सारा मतलब आ, बहुत हद तक आप कह सकते हो क्वार्टर वन का रिजल्ट नहीं आया हुआ है। क्वार्टर वन का रिजल्ट तो नहीं आया हुआ है, उसका डेटा जो है कुछ हमें रिलीज करके दिखाया गया है। एंड ये क्वार्टर वन का रिजल्ट आप गलती से भी मत समझना, क्वार्टर वन का रिजल्ट जब आएगा तब मैं डिटेल में और भी बात करूंगा, ठीक है। तो बस यार एंड करते हैं वीडियो को। तीन क्वार्टरली रिजल्ट के अपडेट आए थे, देखो q1 update लिखा हुआ है ना, q1 update. तो तीन q1 update आए थे एंड एक जो है वो डिक्सन टेक के बारे में न्यूज़ था। और इसी के साथ यार एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। इसके बाद एक और वीडियो आने वाला है। अब यार अगर मैं वीडियोस को एकदम लगातार एक के बाद एक पोस्ट करूँ ना तो थोड़ा सा रीच कम हो जाता है, इसी वजह से मैं थोड़ा सा गैप दे लेता हूँ कि यार चलो एक घंटे दो घंटे बाद में पोस्ट करूँगा। बाकी ठीक है, एंड करते हैं वीडियो को। जय हिंद and thanks for watching.